Hello student, welcome back my YouTube channel. आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Gaurav 14 RUHS में एक बार फिर से स्वागत है। तो स्टूडेंट, आज की वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाले उन सभी स्टूडेंट के लिए जो BSc NURSING की काउंसलिंग का वेट कर रहे थे थर्ड राउंड की, कि सर आखिर ये थर्ड राउंड की काउंसलिंग कब होगी, और इसमें लेके आप सभी के जो भी डाउट्स हैं मैं उनको यहाँ पर सॉल्व करने वाला हूँ। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, सब्सक्राइब बटन को दबा देना स्टूडेंट, जिससे आपका ये चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा और आपको जो भी कोई अपडेट होगा वो मिलेगा आपको सबसे पहले। तो चलिए स्टूडेंट वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो स्टूडेंट जैसा कि आप सभी को पता हो, आपकी 19 तारीख आपकी सेकंड राउंड की रिपोर्टिंग की लास्ट डेट थी। मोस्टली बहुत सारे स्टूडेंटों ने रिपोर्टिंग करवा दी है गवर्नमेंट कॉलेज में, प्राइवेट कॉलेज में। अब जैसे ही आपकी 19 तारीख को ये राउंड समाप्त हो जाएगा, फिर उसके बाद आप सभी को लेके एक सवाल है कि सर आखिर मॉपअप राउंड कब स्टार्ट होगा, क्या मॉपअप राउंड होगा, क्या थर्ड काउंसलिंग नाम की कोई चीज़ होती है, उस सभी के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो स्टूडेंट सबसे पहले आपको मैं बता दूं, देखो थर्ड राउंड में अभी वक्त है, थर्ड राउंड सबसे लेट होता है। इसका रीज़न है सर ये लेट क्यों होता है और ये कभी-कभी होता है कभी-कभी नहीं होता, किस कंडीशन में होता है किस कंडीशन में नहीं होता, ऐसे सभी पर हम बात करने। आप सभी को बता दूं, देखो थर्ड राउंड क्यों लेट होता है। थर्ड राउंड वह राउंड होता है जिसमें अगर किसी कॉलेज में सीट्स वेकेंट बचती हैं तो उसकी जो सीट्स की पोजीशन होती है कि आखिर इस कॉलेज में कितनी वेकेंट सीट हैं, उन सभी वेकेंट सीट के लिए सबसे पहले RUHS के पास जाती है। फिर RUHS के पास जाने के बाद डिसाइड होता है कि आखिर ओपन राउंड काउंसलिंग है या मॉपअप राउंड है वो करवाया जाएगा या नहीं करवाया जाएगा। तो इस कारण इसमें सबसे ज़्यादा लंबा प्रोसेस रहता है। अब आप ये सोच लीजिए कब स्टार्ट होने की संभावना है। तो सबसे पहले तो अभी मैं आपको बता दूँ, RUHS यूनिवर्सिटी के मेन एग्जाम चल रहे हैं जो आपके लगभग 5 तारीख को समाप्त होंगे। तो आपको उम्मीद है कि ये 5 के बाद ही मॉपअप राउंड का कोई नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा, जिसके आधार पर आपको पता चलेगा कि आखिर कितनी सीट्स की संख्या खाली रही है किसी भी गवर्नमेंट कॉलेज में या प्राइवेट कॉलेज में। तो अब आप लोग जो भी सोच रहे हैं कि सर आखिर डेट एक्सपेक्टेड डेट क्या हो सकती है, तो स्टूडेंट ये 5 के बाद ही एक्सपेक्टेड रह सकती है, 5 के 1-2 दिन बाद या आपको 5 तक कोई ना कोई अपडेट देखने को जरूर मिलेगा, क्योंकि सभी कॉलेजों में अभी फ़िलहाल एग्जाम्स हैं तो एग्जाम्स पर ज़्यादा फोकस है स्टूडेंट, इसलिए अभी जो आपकी जो वैकेंट सीट की पोजीशन है वो अभी आपको नहीं पता चलेगी। अब बहुत सारे स्टूडेंट बोलेंगे क्या सर ये वैकेंट सीट की पोजीशन RUHS अपनी वेबसाइट पर अपलोड करता है या फिर हमको कैसे पता चलता है। तो स्टूडेंट RUHS अपनी वेबसाइट पर कभी भी वैकेंट सीट की पोजीशन अपलोड नहीं करता, ये पूर्णतः ऑफलाइन रखा जाता है मॉपअप राउंड जहाँ तक 2 सालों में रखा गया है, इसको ऑनलाइन नहीं किया जाता, ऑनलाइन नहीं किया जाता, इसे कॉलेज लेवल पर ही काउंसलिंग के द्वारा भरा जाता है। और ये आपकी सीट्स की संख्या जब भी पता चलती है जब आप उस कॉलेज में या तो जाओ या फिर किसी कॉलेज के कैंडिडेट या प्रिंसिपल से बात करके आप उस कॉलेज में सीट्स की वैकेंट पोजीशन जा सक-, जान सकते हो, तभी आपको इस कॉलेज के बारे में पता चलेगा कि आखिर इस कॉलेज में कितनी सीट्स खाली हैं। इस तरीके से आपका मॉपअप राउंड संपन्न किया जाएगा और मॉपअप राउंड में आपको वो स्टूडेंट पार्टिसिपेट करेंगे जिनको फर्स्ट और सेकंड काउंसलिंग में कॉलेज नहीं मिला था, जिनको फर्स्ट और सेकंड राउंड में कॉलेज मिल गया है उन्होंने रिपोर्टिंग नहीं करवाई या चेंज करवा सकते हैं, ऐसा कोई भी स्टूडेंट इस मॉपअप राउंड में पार्टिसिपेट नहीं करता। मॉपअप राउंड में सिर्फ वही स्टूडेंट पार्टिसिपेट करता है जिसको फर्स्ट या सेकंड राउंड में कॉलेज नहीं मिलता। तो मॉपअप राउंड पूर्ण ओपन होता है, ये कॉलेज लेवल पर डिपेंड करता है, फिर इसमें कॉलेज कुछ भी करे सीट्स का उन, उनके अकॉर्डिंग ही सारी सीट्स फिल की जाती हैं, है ना। तो ये लंबा सारा प्रोसेस रहता है मॉपअप राउंड का, या थर्ड राउंड कहते हैं इसको। इसके बाद कोई काउंसलिंग नहीं होगी। इसमें भी बहुत कम ही संभावना होती है बच्चों को सीट मिलने की, क्योंकि सीट्स की संख्या इतनी खाली नहीं होती जितनी एक्सपेक्टेड होती है। प्राइवेट कॉलेजों में संख्या ज़्यादा खाली रहती है अगर कंपेयर टू गवर्नमेंट कॉलेज के। गवर्नमेंट कॉलेजों की सीट की संख्या वही एक एक या दो दो सीट्स खाली रहती है। अगर आप थर्टी सिक्स कॉलेज को अगर मान लें तो दो दो सीट, दो दो तीन तीन सीट अगर रखते हैं तो थर्टी सिक्स इंटू आप लगभग सेवेंटी टू के करीब आप कॉलेज सोच सकते हैं कि हाँ इतनी सीट खाली रह सकती हैं। अदरवाइज इतनी सीट खाली भी नहीं रहती। तो इसलिए RUHS की तरफ से इसका कोई नोटिफिकेशन नहीं आएगा, ये आपको जब भी पता चलेगा जब आप हमारे Telegram channel Gaurav fourteen RUHS और YouTube channel Gaurav fourteen RUHS को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको जो भी अपडेट आएगा वो हम देने की कोशिश करेंगे। वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करना, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आप लोग सब्सक्राइब करके नहीं जाते हैं। Thanks for watching this video, please do like and subscribe this channel.